दिखाएं और बताएं. इस मॉडियूल में सीखे जाने वाले मुख्य चरण यहां बताए गए हैं. नई फाइल ओपन करना. ब्रश टूल का उप्योग करना. पेंसिल टूल का उप्योग करना. कलर रिप्लेस्मेंट टूल का उप्योग करना. बैग्राउंड लेयर की कॉपी बनाना. पेंट टूल के बारे में सीखना और पात को सिलेक्शन में बदलना. सिलेक्शन को कलर करना. नई फाइल ओपन करने से शुरुवात करेंगे. अब आप फोटोशॉप फाइल क्रियेट करने का तरीका जानते हैं. ब्रश आइकन खोजे. यह यहाँ है. इसे क्लिक करें और ड्रॉ करें. यह आपको स्कूल की दिनों की याद दिलाता है. है ना? आईए, देखें, यह कितने मिलते जुलते हैं. गौर करें कि ब्रश कितना नरम है. ठीक वैसे ही, जैसे पानी के रंग का इस्तिमाल करते समय, ब्रश के स्ट्रोक्स दिखते थे. कीबोर्ड की ब्रैकेट्स कीज को दबा कर, ब्रश साइस को बड़ी आसानी से बढ़ाया या घटाया जा सकता है. इस तरह, देखें कि ब्रश के बाल कितने नरम है. हम, ओपेसिटी बदल कर, स्ट्रोक्स को पारदर्शक बना सकते हैं. ध्यान से देखिए, मैं ओपेसिटी को सव प्रतिशत पर रिसेट कर देता हूँ. और पेंसिल टूल का इस्तेमाल करता हूँ. अब पेंसिल की लकिरों के लिए वापस जाएं और ब्रश टूल आइकन पर राइट क्लिक करें. वहाँ पर पेंसिल टूल है, इसे सिलेक्ट करें और ड्रॉ करें. पेंसिल स्ट्रोक और ब्रश स्ट्रोक के बीच का फर्क देखें. पेंसिल स्ट्रोक के छोर मोटे या गहरे होते हैं, जिससे वह एक अच्छा ड्रॉइंग टूल बनता है. और ब्रश के हलके स्ट्रोक्स इसे पेंट का अच्छा टूल बनाते हैं पेंसिल के साथ किस चीज की जोड़ी होती है जी हाँ, इरेजर की और फोटोशॉप के पास ये टूल भी है इसका आकार आम इरेजर या रबर जैसा ही होता है गौर से देखिए, लकीर का नामू निशान भी नहीं है आईए, मैं समझाता हूँ कि ये कैसे हुआ इरेजर ने अभी हमारे द्वारा चुने गए बैग्राउंड कलर में लकीर पर पेंट किया है देखिए अब देखिए, मैं बैग्राउंड कलर बदल कर इरेजर का इस्तिमाल कर रहा हूँ लेकिन वह पेंट दिखा रहा है इसलिए, इरेजर से इरेजर जैसा काम करवाने के लिए बैग्राउंड कलर को बहुत ध्यान से चुनना चाहिए ब्रश की तरह ही, ब्रैकेट कीज को दबाकर इरेजर की साइस को बड़ी आसानी से बढ़ाएं या घटाएं जितनी बार चाहें, उतनी बार दबाएं सब कुछ गायब हो गया, मिट गया और अब एक जादूई टूल देखें ये है कलर रिपलेस्मेंट टूल मैं इमीज फाइल पर काम करूँगा रिपलेस्मेंट टूल साइस बढ़ाएं और जूम इन करें अब ध्यान पूरवग देखें मैं जिस कलर पर सबसे पहले क्लिक करूँगा वह री प्लेस्मेंट टूल द्वारा बदले जाने वाले कलर के तौर पर याद रखा जाएगा गौर से देखिए सिर्फ मौझूदा फोर ग्राउंड कलर नारंगी कलर को काले में बदला जा रहा है अन्य कलर्स वैसे की वैसे ही रहते हैं यदि मैं इसे पूरा करता हूँ तो लड़के, सफेद, पीले और हरे चोकनों वाली काली पगड़ी हो जाएगा लेकिन काला उतना अच्छा नहीं लग रहा क्या इसे फिर से नारंगी किया जा सकता है? हाँ, क्यों नहीं? एडिट में जाएं और अंडू रीप्लेस्मेंट टूल करें लेकिन याद रखें मैं रीप्लेस्मेंट को सेव करने के बाद रीप्लेस्मेंट टूल को अंडू नहीं कर सकता उसके बाद मैं फिर से ओरीजिनल कलर पर वापस नहीं जा सकता बशर्ते मैंने ओरीजिनल इमेज लेयर की कॉपी बनाई हो बड़ी गल्ती हो गई मैं background layer में ही बदलाव कर रहा था मुझे पहले original layer की copy बनानी चाहिए इस तरह हमेशा original image को background की तरह रखें और कोई भी बदलाव करने से पहले उसका duplicate बना ले shape draw करने के लिए आवश्यक अगला tool pen tool है ये एक path create करता है जिसे selection में बदला जा सकता है लेकिन pen tool ज्यादा सही shape देता है एक खाली फाइल ले और नियमित अंतरालों पर क्लिक करते हुए path बनाना शुरू करें इस तरह बनाए गए points को anchor points कहा जाता है अंत में पहले anchor point पर क्लिक करके path को बंद करें ध्यान से देखें कि path for ground color से भर गया है एक बार फिर से गौर से देखें एक अन्य pen tool free form pen एक अन्यमित path बनाता है और वहाँ पर path को edit करने के लिए tools है convert point tool corner point में एक हलका या smooth anchor point बनाता है गौर से देखिए path को बहतर बनाने के लिए ज्यादा anchor points की जरुरत पड़ती है add anchor point tool उनको बनाता है और delete anchor point tool की मदद से अंचाहे points हटा सकते है गौर से देखिए लेकिन मुझे एक कर भी चाहिए इसलिए convert point tool के साथ points को drag करें इससे दो handles निकलते हैं उनको बाहर की ओर drag करें और आवशक shape में मोड लें बहुत ध्यान से देखें अब प्रत्यक path खंडो, points और दिशा से बना हुआ है और pen tool को इन में से किसी में भी बदलाव करने shape create करने के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है क्या आपको याद है interface module में दिखाया गया था कि paths panel कहा है आईए उसे खोलें हमारे द्वारा create किया गया प्रत्यक path अपने आप path tab में save हो जाता है इस path selection tool की मदद से इसे selection में बदलें आईए अब इसे color करें सबसे पहले color चुनें अब bucket tool का इस्तिमाल करके उसे भरें लेकिन मुझे graded color चाहिए इसलिए हम foreground और background के तौर पर दो अलग-अलग color चुनेंगे gradient tool चुनें और उसकी line को पूरे shape में drag करें drag की जाने वाली लंबाई और angle gradient निर्धारित करेगा यहाँ पर हमारा draw module समाप्त होगे